हमारे साथ माँ कालका के मंदिर का दर्शन करने चलिए। हम इसका शुरुआत बोटेनिकल गार्डन मेट्रो स्टेशन से करने जा रहे हैं। हम टिकट ले चुके हैं और मेट्रो की ओर बढ़ रहे हैं। मेट्रो आ चुकी है और गेट भी खुल गया है और हम लोग अंदर आए हैं तो देख रहे हैं कुछ सीट्स हैं हमारे लिए, तो हम उस सीट्स पे बैठ चुके हैं और मेट्रो चल दी है। बाहर का नज़ारा बेहद सुखद और मनमोहक है। कालकाजी मंदिर साउथ दिल्ली में पड़ता है और इसके आसपास Greater Kailash, Lajpatnagar, Nehru place है और आसपास में ही भव्य लोटस Temple भी है। जब कभी आप इस एरिया में आएँ तो ज़रूर आएँ। हम आ गए हैं कालकाजी मेट्रो स्टेशन के पास। यहाँ से हम बाहर निकलते हैं। मेट्रो में एसिलेटेड स्टेयर और नॉर्मल स्टेयर दोनों है। काफ़ी अच्छी अच्छी पेंटिंग्स और स्लोगन्स थॉट्स लिखा देख रहे हैं। ज़रूरी अनाउंसमेंट भी होती रहती है,
बच्चों का हाथ पकड़ कर रखें।
ज़रूरी गाइडलाइंस भी लिखी रहती है ताकि यात्री सही मेट्रो में बैठ सकें। तो हम टिकट काउंटर के पास आ चुके हैं, टिकट टोकन को सबमिट कर दिए हैं और बाहर आ चुके हैं। यहाँ के बाहर का नज़ारा भी बहुत हरा भरा, साफ सुथरा, मनोहर है। यहाँ पर ऐसा लग रहा है कहीं और आए हों, लेकिन है तो अपनी दिल्ली ही। तो हम धीरे धीरे कालका मंदिर के नज़दीक आ चुके हैं। अब आप श्रद्धालुओं के झुंड को भी देख रहे हैं। दाईं ओर तीन पिलर दिखाई दे रहा है जो मंदिर का मेन गेट है। आज नवमी का पर्व है तो भीड़ बहुत ज़्यादा है, इसीलिए मेन गेट को खोल के नहीं रखा गया, क्योंकि यदि श्रद्धालु एक साथ जाएंगे तो यहाँ पर भगदड़ मच सकती है, कुछ अप्रिय घटना हो सकती है। तो अब हम मंदिर के पास आ चुके हैं। तो लाइन लगने से पहले चप्पल खोल लेते हैं, चप्पल सबमिट कर देते हैं और प्रसाद ले लेते हैं। चलिए आपको श्रद्धालुओं की लाइन दिखाऊं और आसपास बिकने वाले सामान को। तो देखिए यहाँ पर पूजा की सामग्री, मेहंदी आदि, फोटो खींचने का सामान सब मिल रहा है, क्योंकि लाइन यह बहुत लंबा है। देखिए श्रद्धालुओं की कितनी भीड़ है। यह लाइन बहुत लंबा है, इसलिए हम आपको लिए चलते हैं एकदम लास्ट में, जहां पर हमको लाइन लगना है। तो ये पुलिस का बैरिकेडिंग है, यहीं से हमको लाइन में लगना है। यहाँ पर एक पुलिस वाले अंकल सजेस्ट किए कि एक और गेट है, उधर से जाइए, तो हम उधर से जाने लगे हैं।
उनने बताया पुलिस वाले अंकल ने, चलो चलो भाग लो।
इधर से जानते वक्त हमको ऐसा लगा कि बहुत जल्द पहुंच सकते हैं क्योंकि बहुत कम लोग दिखाई दे रहे थे। हम लोग इसके तरफ धीरे-धीरे आगे बढ़े, थोड़ा सा खुश होते हुए। हमको राइट साइड में शौचालय दिखा और आगे गेट दिखा। गेट के लेफ्ट साइड में इक्का दुक्का पूजा सामग्री का सामान दिखा और श्रद्धालु कुछ दिखे जो सामान को खरीद रहे थे। राइट साइड में मंदिर है तो लोग जा रहे हैं। पहले तो बहुत ही कम लोग दिखे, फिर जैसे जैसे आगे बढ़ रहे हैं भीड़ भी बढ़ रही है, स्पीड कम हो रहा है। और जब मंदिर के आसपास पहुँचे हैं तो 10 से 15 मिनट में एक पग भी नहीं चल पा रहे हैं, भीड़ बहुत ज़्यादा हो गया है। मान्यता है कि यह मंदिर लगभग 3000 साल पुराना है। यहाँ कौरव और पांडव माँ काली का पूजा करने आते थे। इनका अन्य नाम MANOKAMNA SIDDHA PITH और JAYANTI PITH भी है। इसे Mughal Emperor Aurangzeb द्वारा डिमोलिश तो करा दिया गया था, परंतु 18वीं शताब्दी में पुनः इसका जीर्णोद्धार हुआ। और आप अभी जो मंदिर देख रहे हैं वो जीर्णोद्धार वाला मंदिर है। बच्चे को कोलाहल को थोड़ा सा सुनिए, क्या सही क्या गलत, पर लगता है कि जब भीड़ की आशंका हो तो बच्चों को नहीं ले जाना चाहिए, क्योंकि बच्चे बीमार पड़ सकते हैं, उनसे किसी को चोट पहुंच सकती है, क्योंकि बच्चे नाजुक होते हैं। हम तो ऐसा लाइन लगाना और इस तरह कसाकसी में पहली बार फंसे हैं, बट इट्स ओके। यह दृश्य थोड़ा फील गुड वाला नहीं लग रहा है, किस तरह लोगों को मंदिर के प्रांगण में प्रवेश कराया जा रहा है। पर प्रशासन भी क्या करे, जब भीड़ ही इतनी हो, उनकी भी तो मजबूरी है, सबको एक साथ जाने देंगे तो भगदड़ मच सकती है। बट एक बात अच्छा नहीं लगता है, वीआईपी सिस्टम से मंदिर में एंट्री, जो यहाँ पर भी होता दिख रहा था। लीगल है इलीगल है नहीं पता हमको। फिर तो हम लोग भी धीरे-धीरे उस वीआईपी लाइन में घुसे। पता तो था ही कि प्रशासन से सुनना पड़ेगा, तो वो हुआ भी। जैसे जैसे हम वहाँ पर पहुँचे, प्रशासन थी गेट के पास और थोड़ा सा बहस भी हुआ, जो आप सुन पा रहे होंगे। बट किसी तरह समझाकर हम लोग आगे बढ़े। फिर से प्रशासन, भीड़ इतनी कि प्रशासन को तो रहना ही है। बट लोगों की श्रद्धा देखकर बहुत अच्छा लगा कि लोग परेशानी में भी खुशी ढूंढ लेते हैं। हो भी क्यों ना, जब माँ काली का साथ हो, आशीर्वाद हो। इस लाइन के लास्ट में हमको मंदिर दिखने वाला है। कालका माँ के बाद भैरव मंदिर जाने हेतु सुझाव दिया जा रहा है। हम आ चुके हैं मंदिर के बिल्कुल पास में। एक बार मंदिर और श्रद्धालुओं को दिखाएं। कहते हैं जहां यह मंदिर है वहीं पर मां कालका का जन्म हुआ था। यहां पर आप लोगों को मुंडन कराते पाएंगे।
सिर्फ यही एक मंदिर है जो सूर्य ग्रहण के समय भी खुला रहता है, क्योंकि माँ काली में ही सभी ग्रहों नक्षत्रों का वास होता है। अब हम मंदिर के अंदर आ गए हैं। बहुत नहीं, हद से भी ज़्यादा भीड़ है। लोग एक दूसरे से पिस जा रहे हैं। प्रसाद चढ़ाना तो दूर, अपने आप को संभाल लें वही बहुत है। आप देखिए, हम किसी तरह माँ को प्रसाद चढ़ाकर आगे बढ़े, बाहर निकल रहे हैं। बगल में एक मेडिकल की टीम दिख रही है। मेडिकल टीम अच्छा लगा देख करके कि लोगों का केयर भी है। हम जैसे जैसे बाहर निकल रहे थे तो हमको हवन दिखा, वहाँ पर हम टीका लगाए, प्रणाम किए और उसी के बगल में प्रसाद बांटा जा रहा था। तो चलिए प्रसाद ले लेते हैं। प्रसाद हमको ले लिए हैं, सब लोग ले लिए हैं, ग्रहण कर लिए हैं और अब मूड है बाहर निकलने का। तो एक बार दर्शन कर लीजिए चारों तरफ का और हम लोग बाहर निकलने का सोच रहे हैं, बाहर निकल रहे हैं। यहाँ पर सुबह साढ़े छः से सात बजे तक, रात में साढ़े आठ से नौ बजे तक माँ काली की आरती होती है। यहाँ पर हम मेन गेट के पास आ चुके हैं, मेट्रो स्टेशन दिख रहा है। तो इस सफ़र में साथ देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं, लोगों में शेयर कर सकते हैं। आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो, मंगलमय हो, आनंदमय हो। जय माँ काली।